इंडिया का पीसी मार्केट बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग चल रहा है, जहां पर उसने आठ पॉइंट एक परसेंट की ईयर ऑन ईयर ग्रोथ दिखाई है, लेकिन वहीं पे जो पीसी के अंदर डेस्कटॉप वाला मार्केट है वो यहाँ पे ड्रॉप हुआ है और कंपैरेटिवली लैपटॉप की डिमांड इंडिया में बहुत तेजी से इंक्रीज हुई है। और अगर इंडिया में टॉप फाइव पीसी ब्रांड के बारे में बात करें तो फिफ्थ पोजीशन पर asus जैसी कंपनी आती है। asus का जो मार्केट शेयर है वो अराउंड सिक्स परसेंट के अराउंड आता है और फोर्थ पोजीशन पर आती है आपकी Acer और dell, सेकंड पोजीशन पे आती है Lenovo और फर्स्ट पोजीशन पर आती है आपकी HP. ओवरऑल एक बात बता देना चाहूंगा, लैपटॉप की डिमांड तेजी से इंक्रीज हो रही है, asus जैसी कंपनी इंडिया के अंदर सही करती है, फोर्थ पोजीशन पर Acer है और थर्ड पोजीशन जो dell कंपनी की वो अपनी स्ट्रॉन्ग आफ्टर सेल सर्विस और प्रीमियमनेस के कारण टॉप पर है। HP जैसी कंपनी फर्स्ट पर आ रही है और सेकंड पोजीशन पर Lenovo है। देखा जाए तो Lenovo ने हाल ही में मोटोरोला की ब्रांडिंग के अंदर भी अपने कुछ नए लैपटॉप्स को उतारा था और देखा तो इंडिया के अंदर जो लैपटॉप वाला मार्केट है वो चलो नॉर्मली यहाँ पर चल रहा है, लेकिन देखा तो किसी ज्यादा नए प्लेयर की यहाँ पे जरूरत नहीं है। और आप लोगों को मालूम है कि पास में कुछ चाइनीज कंपनीज ने भी अपने लैपटॉप्स निकालने की कोशिश करी थी, जैसे Xiaomi हो गया, Realme हो गया, लेकिन ये भी ज्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाए। हालांकि बात यहाँ पर है कि इंडिया के अंदर देखा तो most of the laptop around forty to fifty thousand rupees के सेगमेंट में बिकते हैं। तो देखा तो इंडिया का मार्केट काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। स्मार्टफोन्स की तो हमने कई बार अक्सर बात करी है, लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें तो पीसी वाले मार्केट भी यहाँ पे काफी अच्छी तरीके से चल रहा है और देख के ऐसा लग रहा है कि लिमिटेड कंपनीज आपस में खेलती रहेंगी। हालांकि बात यहाँ पर है कि ai वाला जो पीसी सेगमेंट है वो यहाँ पे ग्रो कर रहा है और लोगों के अंदर डिमांड आ रही है कि ऐसे पीसी लेने की जिसके अंदर ai रेडी हो या ai कैपेबिलिटीज हो। अब ये दो टाइप में आता है, कुछ लोग प्रोसेसर वाली ai कैपेबिलिटीज लेते हैं, जिसका मतलब ये है कि प्रोसेसर आपका इतना ज्यादा फास्ट है कि उसके अंदर आप ऑन डिवाइस ai रन कर सकते हैं, जैसे विंडोज का को पायलट प्लस पीसी, या फिर कई लोग पावरफुल जीपीयू के पीछे जाते हैं क्योंकि उन्हें ऑन डिवाइस एल एल एम जैसी चीजों को यहाँ पे रन करना है। तो हाँ, इस तरीके की कुछ चीजें भी यहाँ पर हो रही है। तो हाँ यार, ये भी एक चीजें इंटरेस्टिंग हो रहा है मार्केट में। इसी के साथ ही बात करें तो हाँ, Google की तरफ से बात करें तो ai के अंदर काफी ज्यादा चीज आ रही है और एक इंटरेस्टिंग चीज के बारे में बता देना चाहूंगा, वो होगी एजेंटिक ai, जिसके अंदर प्रोजेक्ट मरीनर जो था वो Google ने यहाँ पर दिखाया था, जिसका मतलब है कि आपको बस ai से बोलना है कि टिकट बुक कर दो, कोई फॉर्म फिल कर दो, ये सारी की सारी चीजें ai जाके वेबसाइट खोल के सारा का सारा काम खुद अपने आप कर देगा और आपको यहाँ पे कोई भी क्लिक करने की जरूरत नहीं, कुछ भी टाइप करने की जरूरत नहीं है। ये बहुत ही ज्यादा चीज है, यानी कि वेबसाइट के अंदर जाके जैसे शॉपिंग करना, ऑनलाइन फॉर्म फिल करना, ये सब काफी ज्यादा ईजी हो जाएगा और सिर्फ आप बोल के सारी चीजें कर पाओगे। और बाय the way A I के बारे में बात करें तो बहुत ज्यादा चीजें इवॉल्व हो रही है और बहुत ज्यादा स्कैरी होती जा रही है। यहाँ तक कि Google Gemini अब आपको कोड भी लिख कर दे सकते हैं, आपको पूरी की पूरी ऐप बना कर दे सकती है। तो देखा तो हम ये जो पूरा डेकेड चल रहा है ना टू थाउजेंड ट्वेंटी से लेकर टू थाउजेंड थर्टी वाला, ये टोटली ai के बारे में। और हाँ, ये मैं गिमिक वाली ai के बारे में बात नहीं कर कि आपने फोटोग्राफ में से कोई ऑब्जेक्ट रिमूव कर दिया, मैं एक ऐसी ai के बारे में बात कर रहा हूँ जो यहाँ पे लिटरली ह्यूमंस का जहाँ पे काम कर रही है। हालांकि देखने वाली बात है कि जॉब वगैरह जो रहती है उसके ऊपर से क्या इंपैक्ट पड़ेगा और लॉन्ग टर्म में ai किस लेवल पर जाती है। और ये देख के भी स्कैरी लगता है कि आने वाले समय में जिस तरीके से AI जनरेटेड वीडियोस पॉपुलर हो रहे हैं, तो मान लीजिए कोई फेक वीडियो इधर पॉपुलर हो गया तो लोग उसे बिलीव भी करने लगे, तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है और हो सकता है आगे चल के लोग रियल वीडियो फेक वीडियो के बीच में कोई डिफरेंस भी ना बता पाए। यार ये भी काफी इंटरेस्टिंग कहानी यहाँ पे चल रही है। इसके साथ ही बात करें तो हाँ, Google Pixel से रिलेटेड काफी इंटरेस्टिंग न्यूज है, जिसके अंदर पता चलता है कि जो पिक्सल टेन के अंदर जो Google का टेंसर आएगा वो फाइनली T S M C पर आने वाला है, उसका प्रोडक्शन यहाँ पे शुरू हो चुका है और Google वाले T S M C की चिप्स को अप टू पिक्सल फोर्टीन तक यूज करने का प्लान कर रहा है और उसके बाद सोचेंगे कि अगर Samsung की अगर हालत सुधरी तो शायद Samsung के पीछे जाए, लेकिन T S M C के ऊपर जाने से उन्हें एडवांसमेंट मिल रही है, परफॉर्मेंस बूस्ट भी मिल रहा है, थर्मल्स भी अच्छे देखने को मिलेंगे, एफिशिएंसी देखने को मिलेगी और इसका सीधा सीधा इंपैक्ट पिक्सल की ओवरऑल परफॉर्मेंस पर पड़ेगा। By the way Google Pixel already India के Google ऑनलाइन स्टोर पर मिलना शुरू हो चुका है और Google वो सारी चीजें कर रहा है जिससे वो इंडिया के मार्केट को क्रैक कर सकता है, प्रोडक्ट को अवेलेबल करवा रहा है, यहाँ तक कि Google के ऑनलाइन स्टोर में लोगों को ऑफर वगैरह दे के, एक्सचेंज स्कीम देकर भी अच्छी चीजों से लोगों को अट्रैक्ट करने की कोशिश करा। तो Google की काफी ज्यादा प्लान और पिक्सल को भी एक रेप्यूटेबल ब्रांड बनाने की जरूरत है। और देखा तो इंडिया में one of the fastest growing की कैटेगरी में Google पिक्सल यहाँ पे ग्रो कर रहा है। देखते हैं आने वाले टाइम में यहाँ पर क्या रहता है और Google पिक्सल टेन के साथ Google यहाँ पे और क्या क्या नई नई चीजें करता है। इसके साथ एक और इंटरेस्टिंग चीज पता चली है, वो है Samsung से रिलेटेड। देखो Samsung का देखा तो बहुत बड़ी कंपनी है और Samsung के अंदर दो डिवीजन होती है, एक Samsung की एल एस I division है जो कि चिप डिजाइन करती है और एक Samsung की फाउंड्रीज है जहां पे Samsung फैब्रिकेट करती है चिप्स को। अब देखा तो Samsung ऐसा नहीं कि सिर्फ एक्सिनोस प्रोसेसर बनाती है, टेंसर भी बनाती है और छोटे छोटे कंपोनेंट्स भी बनाती है जिसके अंदर कई सारी आईसीज होती हैं, कई बार माइक्रोचिप्स होती है, स्टोरेज डिवाइसेस होते हैं, रैम मॉड्यूल्स होते हैं और ऐसा नहीं कि खुद ही सारी चीज रखती है, दूसरी कंपनीज को ही बेचती है और दुनिया भर के अंदर एक्सपोर्ट होता है। लेकिन क्या करे कि Samsung की फाउंड्री उतनी ज्यादा एडवांस रही नहीं जितनी ज्यादा T S M C की है, जिस कारण से लॉस में चल रही है। और Samsung प्लान कर रहा है कि अपनी जो चिप डिजाइनिंग की डिवीजन और जो फाउंड्री की डिवीजन उसे मिला दिया जाए, जिस कारण से ओवरऑल वर्कलोड कम आएगा और एफिशिएंसी आएगी और ये लोग बेटर चिप्स यहाँ पे डिलीवर कर पाएंगे। लेकिन एक सच बात है कि Samsung देखा तो चिप मैन्युफैक्चरिंग की जो रेस होती है उसमें बहुत ज्यादा पीछे हो चुका है और एक्सिनोस भी बहुत ज्यादा पीछे है। अब देखने वाली बात है कि Samsung किस तरीके से वर्क करता है अपनी चिप डिजाइनिंग को और चिप की जो फाउंड्री होती है उसे भी यहाँ पे टोटली रिवैम्प करने की जरूरत है, नहीं तो जो हीटिंग और थर्मल्स वाली प्रॉब्लम है आगे चल के और बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। ये बात आप लोगों को अच्छे तरीके से मालूम है। इसके साथ ही काफी इंटरेस्टिंग न्यूज पता चलती है Apple से रिलेटेड। देखो इंडिया के अंदर जो Apple है वो तो बहुत सारे काम कर रही है, सुना है कि मल्टीपल Apple स्टोर्स ओपन होने वाले हैं इंडिया के अंदर, यहाँ तक कि ये भी पता चला कि नए ऑफिसेज होने वाले हैं, यहाँ तक कि इंडिया के अंदर प्रोडक्शन भी बढ़ा दिया आईफोन का और ऑलरेडी अप्रैल के महीने में चाइना से ज्यादा आईफोन इंडिया से यू एस यहाँ पर गए, तो ये भी काफी अच्छी चीज है। लेकिन एक इंटरेस्टिंग बात है कि Apple वाले आज भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाली रेस में थोड़ा सा पीछे हो चुके हैं और वहां उन्हें कैचअप करने की जरूरत है। इसके साथ एक रिपोर्ट से ये भी पता चलता है कि Apple वाले डब्ल्यू डब्ल्यू डी सी जो होने वाला है वहां पे जो नेक्स्ट आईओएस का वर्जन आएगा अब उसको ईयर के हिसाब से रखेंगे, यानी कि iOS twenty six, T V O S twenty six, iPad O S twenty six, Mac O S twenty six, इस तरीके से नेमिंग यहाँ पे Apple यहाँ पे प्लान कर रहा है। और इसके साथ ये भी प्लान किया कि Apple अब अपने हार्डवेयर के अंदर भी और ज्यादा इंप्रूवमेंट लेकर आने वाला है, यानी कि ये भी कंफर्मेशन आती है कि Apple वाले कुछ नई चीजें ट्राई आउट करने की कोशिश करें, जैसे दो सौ मेगापिक्सल का कैमरा अपने अगले आईफोन के अंदर डाल सकता है। पता नहीं आईफोन सेवनटीन में तो नहीं आएगा, लेकिन आईफोन एटीन और नाइनटीन आगे यहाँ पे देखने को मिल सकता है। इसके साथ ही भी पता चलता है कि आने वाले आईफोन्स के अंदर ये लोग under display face I D के सेंसर्स यहाँ पे यूज कर सकते हैं। और देखा तो ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन में आईफोन को कंप्लीटली यहाँ पे रीडिजाइन कर सकते हैं, क्योंकि वो ट्वेंटीएथ एनिवर्सरी आईफोन होगा। और इसके साथ ही ये लोग फोल्डेबल आईपैड के ऊपर भी काम करें जहाँ पे फोल्डेबल डिस्प्ले होगा, तो वो भी एक इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है।
लेकिन ओवरऑल बात की जाए तो इनोवेशन के मामले में apple की कहानी बहुत अलग है, जहां एक जमाने में इनोवेशन बहुत ज्यादा करती थी apple, आज के समय इनोवेशन काफी ज्यादा स्लो, वो दूसरी कंपनीज को मौका देती कि दूसरी कंपनीज जाए आगे काम करें और उसको एक परफेक्ट टेक यहाँ पे बना कर दें। लेकिन इसमें नुकसान ये कि ai वाली रेस के अंदर जब apple ने खुद ये सारी चीजें नहीं बनाई तो दूसरी कंपनीज आगे निकल गई, जिस कारण से जो apple है यहाँ पे थोड़ा सा बैक ट्रैक हो चुकी है। अब देखने वाली बात यहाँ पर ये कि आने वाले फ्यूचर के अंदर ये ai वाली जो रेस रहती है यहाँ पे apple किस तरीके से आगे निकलते, किस तरीके से कम्पीट करता, और कहीं ऐसा नहीं कि लोग चैट जीपीटी, Google की जेमिनी, इन सबको अपने फोन्स के अंदर लेकर आने लगे, क्योंकि यहाँ पर एक सीरियसली काफी ज्यादा जरूरत है। माइक्रोसॉफ्ट ने ऑलरेडी को पायलट प्लस के ऊपर काम करना शुरू कर दिया है, Google अपनी जेमिनी लेकर आ रहा है, ट्विटर के पास अपना ग्रॉक है, यहाँ तक कि फेसबुक की जो मेटा कंपनी उसकी अपनी खुद लामा ai है, वो अपने ए आर ग्लासेस यहाँ पर बना रहा है। तो हर एक कंपनी यहाँ पे काम कर रही है, लेकिन apple जिसके पास सबसे ज्यादा कैश रिजर्व है वो यहाँ पे थोड़ी सी पीछे हो चुकी है। तो यार ये भी देखने वाली बात होगी आने वाले फ्यूचर में कि apple की जो कहानी रहती है फ्यूचर में यहाँ पर क्या रहती है। और हाँ, apple का देखा तो इंडिया में पीसी मार्केट के अंदर शेयर बहुत ही ज्यादा छोटा है, क्योंकि एवरेज प्राइसिंग जिसपे apple बिक रहा है वो एक लाख तक यहाँ पे टच कर जाता है, और एक लाख रुपए लैपटॉप के ऊपर इंडिया में काफी कम लोग हैं जो देना पसंद करते हैं। और हाँ, एक लाख रुपए अगर कोई लैपटॉप के ऊपर निकाल रहा है तो कई लोग फिर सीधे गेमिंग लैपटॉप के ऊपर जाते हैं। तो यार वो भी एक चीज देखते हैं आने वाला फ्यूचर क्या रहता है Apple P C industry, mobile phone industry के अंदर और ऑब्वियसली ai और चिप्स के अंदर, तो देखेंगे आने वाले समय में। दोस्तों यार ये थी इस हफ्ते की कुछ इंटरेस्टिंग टेक न्यूज जो मेरे को लगा कि आप लोगों के साथ शेयर करनी चाहिए। बाकी मैं आपको मिलता हूँ अपने अगले पॉडकास्ट के अंदर। Good bye.